हाई गाइस तो यह है लेनोव का लॉक आई 512 जेनरेशन विद आर्टी एक्स 4060 वेरियंट इसमें 8GB रैम ग्रैफिक कार्ड है तो इस वेरियंट की डिस्प्ले के बारे में मेरेको इन्फॉर्मेशन लेंड थी की लाइब यह 63% 68% sRGB डिस्प्ले है या फिर 100% sRGB डिस्प्ल इसका एक सिंपल सा एक तरीका है जो कि मैं आपको के साथ शेयर करना चाहता हूं इसमें आप डिस्प्ले की आप डिवाइस मैनेजर में जाएंगे उसके बाद मॉनिटर में इंटिग्रेटिड मॉनिटर की प्रॉपर्टीज देन आप जाएंगे डिटेल्स में फिर इसके ने अंदर हाड़वेयर आईदी का option select करना है इसमें आपका मॉनिटर का चो डिस्प्ले है उसका मॉडल नंबर शोलब इसको आप कॉपी करोगे then आपको Chrome पर जाना है आपको इस डिस्प्ले का model number लिखना है और आगे आपको लिखना है panel look एक website जहां पर हर display panel की information होती है जैसे आपने website ओपन दगी इसके अंदर आपको अपना model number copy paste करना है display का एंद आपकी display की information शोगी तो यह रही इस display की information इसमें आप देख सकते हैं full HD display है 350 nits इसकी brightness है यहाँ पर आप देख सकते हो 350 इसमें आपको इसमें आपको स्पेक्स वाले ओप्शन को क्लिक करना है इसमें आपको determination मिलेगी ntsc ratio भी 45 bauen sRGB 63% and Adobe RGB 47% though it's not a 100% sRGB display, it's only 63% sRGB display but from the price to performance ratio we get RTX 4060 in this variant and I got this laptop at 71,500 on a deal so it's the best gaming laptop you can get at this price so yes, any questions, you can ask me in the comment section thank you